नमस्कार, आप देख रहे हैं Doordarshan Kisan. वाद संवाद लेकर हाजिर हूं मैं मोनालिसा। कृषि में महिलाओं का योगदान काफी अहम है। कृषि क्षेत्र में कुल श्रम की 60 से 80 फीसदी तक हिस्सेदारी महिलाओं की होती है। कृषि गणना के आंकड़ों के अनुसार महिला किसानों की तादाद बढ़ रही है। आईसीएआर के मुताबिक मुख्य फसलों के उत्पादन में महिलाओं की भागीदारी 75 फीसदी, बागवानी फसलों के उत्पादन में उनासी फीसदी, कटाई के बाद के कामों में इक्यावन फीसदी और पशुपालन में पंचानवे फीसदी भागीदारी है। इन आंकड़ों को देखकर कृषि के क्षेत्र में महिलाओं के महत्वपूर्ण योगदान का अंदाजा लगाया जा सकता है। गांव में महिलाएं न सिर्फ घर का पूरा कामकाज संभालती हैं, परिवार के सभी सदस्यों की देखभाल करती हैं, बल्कि खेतों में कृषि संबंधी कार्यों के साथ ही पशुपालन में भी सक्रिय भूमिका निभा रही हैं। कृषि कार्यों के साथ ही महिलाएं मछली पालन, कृषि वानिकी और पशुपालन में भी बढ़ चढ़कर पुरुषों की मदद कर रही हैं। खेती में महिलाओं के योगदान को देखते हुए सरकार भी उन्हें आगे बढ़ाने के लिए सहयोग दे रही है। तो आज के कार्यक्रम में कृषि में महिलाओं के योगदान पर करेंगे वाद संवाद। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कृषि मंत्रालय में अपर आयुक्त श्री why are Meena, कृषि विज्ञान केंद्र उजवा में विषय विशेषज्ञ सुश्री ऋतु सिंह,
नमस्कार।
वरिष्ठ पत्रकार सुश्री गार्गी परसाई जो द हिंदू से लंबे समय तक जुड़ी रही हैं, महिला किसान श्रीमती पूजा शर्मा और इसके साथ ही हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं कई महिला किसान जिनसे आज हम बातचीत करेंगे।
नमस्कार।
आप सभी का Doordarshan Kisan पर स्वागत है। बातचीत का सिलसिला शुरू करने से पहले आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
हमारे देश की आधी आबादी महिलाएं हैं और कृषि में महिलाओं का योगदान काफी अहम है। पुरुष का सशक्तिकरण एक अकेले व्यक्ति के सशक्तिकरण तक सीमित रहता है, लेकिन एक महिला के सशक्तिकरण से उसके माता-पिता, पति और बच्चों सहित पूरे परिवार का सशक्तिकरण होता है। गांवों में जीवन यापन का सबसे महत्वपूर्ण घटक कृषि है। 2011 की जनगणना के मुताबिक देश की कुल आबादी का करीब 70 फीसदी हिस्सा गांवों में बसता है और इन लोगों की आमदनी व जीवन यापन का मुख्य स्रोत कृषि और पशुपालन है। गांवों में कृषि कार्य हो या पशुपालन, महिलाओं की भूमिका पुरुषों के मुकाबले अग्रणीय है।
2011 की जनगणना के आंकड़ों को देखें तो देश में कामकाजी महिलाओं की कुल आबादी का पैंसठ प्रतिशत हिस्सा कृषि कार्यों में लगा है। 11 करोड़ सत्तासी लाख किसानों की कुल आबादी में से तीस दशमलव तीन फीसदी महिला किसान है। 11 करोड़ तिरतालीस लाख खेतीहर मजदूरों में से करीब बयालीस दशमलव छह फीसदी महिलाएं हैं। फसल की पैदावार के हर महत्वपूर्ण काम में महिलाओं का अहम योगदान देखा जा सकता है। इसमें पौध लगाना, खरपतवार हटाना और कटाई के बाद की प्रक्रिया में सक्रिय भागीदारी शामिल है। बागवानी में भी महिलाएं अहम योगदान दे रही हैं। इनमें पौध लगाना, बेसिन बनाना, कटाई छटाई करना और खाद डालना शामिल है। इस क्षेत्र में अगर महिलाओं को और अधिक वैज्ञानिक जानकारी उपलब्ध कराते हुए उनकी पहुंच बाजार तक कराने की कोशिश की जाए तो मुनाफा और अधिक बढ़ सकता है। पशु प्रबंधन में भी महिलाएं प्रमुख योगदान दे रही हैं। गाय और भैंसों के पालन में महिलाएं रोजाना तीन से छह घंटे तक श्रम करती हैं। इसमें दुधारू पशुओं को चारा खिलाना, दूध निकालना और पशु आवास व पशु की साफ सफाई आदि के काम शामिल है। इतना ही नहीं, चारा इकट्ठा करने में भी महिलाओं का काफी महत्वपूर्ण योगदान रहता है। देश के ज्यादातर ग्रामीण समुदाय अपनी आजीविका के लिए ग्रामीण संसाधनों पर ही निर्भर रहते हैं। महिलाएं प्राकृतिक संसाधनों से आजीविका का स्रोत प्राप्त करने में भी प्रमुख भूमिका निभा रही हैं। इसमें खाद्य पदार्थ इकट्ठा करने, लकड़ियां इकट्ठी करने, छोटे पौधों को रोपना जैसे काम शामिल है। कृषि में महिलाओं के योगदान को देखते हुए कृषि में महिलाओं की अहम भूमिका रेखांकित करने के लिए ही हर साल 15 अक्टूबर को महिला किसान दिवस मनाया जाता है।
जी हाँ, तो ये रिपोर्ट आपने देखी। आइए बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं और मीना जी, सबसे पहले आपसे ही हम जानना चाहेंगे कि कृषि के क्षेत्र में जिस तरह से महिलाओं की भागीदारी लगातार बढ़ रही है और आंकड़े भी ये बता रहे हैं, उसे आप किस रूप में देखते हैं?
बिल्कुल ठीक कहा आपने। कृषि के क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी वैसे तो पहले से ही बहुत अच्छी है, लेकिन अभी काफ़ी बढ़ोतरी हो रही है उसमें, और इसका श्रेय सरकार को भी जाता है, क्योंकि सरकार ने कई ऐसी योजनाएं, कई ऐसे प्रावधान किए हैं जिसमें महिला किसानों को हर क्षेत्र में प्राथमिकता दी जाती है। और हमारी एक आत्मा करके स्कीम है, पूरे देश भर में चलाई जा रही है और वो छः सौ चौरासी ज़िलों में आजकल चल रही है योजना, उस योजना में खास तौर पर प्रावधान किया गया है कि 30 प्रतिशत महिलाओं की भागीदारी जो Farmers ओरिएंटेड या किसानों को लाभ पहुंचाने वाली जो स्कीम है, जो कार्यक्रम है, उनका लाभ उनको मिले।
हम्म। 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 जी। हम्म।
और इसको पूरी तरह से इंश्योर करने के लिए राज्यों में जेंडर कोऑर्डिनेटर जो महिलाओं से संबंधित प्रगति की रिपोर्ट केंद्र सरकार को भेजती हैं, जहां कहीं भी कमी होती है निश्चित तौर पर हम उनको समय समय पर सुझाव देते हैं, उसमें सुधार करने के लिए बोलते हैं।
ठीक है। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो इस तरीके के कार्यक्रम जब स्पेसिफिक होते हैं, खासकर विशेष तौर पर उनका मॉनिटरिंग की जाती है, तब जाके बढ़ोतरी होती है।
हम्म। जी जी बिल्कुल। तो जहां एक और महिलाओं की भागीदारी बढ़ रही है, वहीं सरकार भी लगातार प्रयासरत है कि इनकी भागीदारी को और मजबूत किया जाए, उसका लाभ भी उन्हें सीधे सीधे मिले, इसकी भी कोशिश की जा रही है। रितु जी, यहाँ पर मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगी कि महिलाओं की जो पहले हिस्सेदारी होती थी या जो वो आ, मदद करती थी कृषि कार्यों में, तो खेतों तक ही जो उनकी भूमिका थी वो सीमित थी, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि जो बाकी एलाइड यानी कि संबद्ध क्षेत्र है उसमें भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं महिलाएं।
जी। बिल्कुल ले रही हैं, क्योंकि खेती में जब हम बात एक करते हैं तो हम अगर हम कहें कि खेती किसान, तो हमारे दिमाग में एक पुरुष आता है हल लिए हुए, पर जबकि महिला उनके पीछे होती है, क्योंकि आप देखेंगे बिजाई से लेकर कटाई तक हमारी महिलाएं हर स्टेप में कहेंगे उनके साथ होती हैं, हमारे पुरुष किसान के साथ।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
और ये इनका खेती का काम इनका घर के काम से अलावा है, तो इनके लाइट एक्टिविटी वो घर में पहले से ही कर रही हैं।
हम्म। जी।
पशुपालन का काम जैसे पंचानवे प्रतिशत बताया, बिल्कुल सही है, मैं तो कहूँगी शत प्रतिशत है, क्योंकि पूरा उनका पशुपालन का काम वो कर रही हैं और इसी को एलाइड एक्टिविटी में लेके एक बिजनेस के रूप में यानी कि व्यवसाय के रूप में भी लेके चल रही हैं महिलाएं।
हम्म। जी जी।
हमारे गुजरात एक सबसे बड़ा उदाहरण है और जो कि महिलाओं का ही द्वारा चलाया गया है, वो सबको दिख, दिख ही रहा है।
हम्म। जी।
तो इन कार्यक्रम में महिलाएं तो हमारी हैं ही, और कृषि विज्ञान केंद्र जिसमें हर जिले में कृषि विज्ञान केंद्र है और एक उसमें महिला वैज्ञानिक उसमें उसमें ज्वाइन करवाई गई है, वो इसीलिए ताकि महिलाओं किसानों के साथ वो वैज्ञानिक मिलके जो भी वो काम कर रहे हैं उनको और बढ़ावा मिल सके।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। गार्गी जी, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि ये जो लगातार कृषि जनगणना के आंकड़े बता रहे हैं, जो महिला किसान हैं उनकी तादाद में बढ़ोतरी हो रही है, इस बढ़ोतरी को आप किस रूप में देखती हैं? क्योंकि जो पुरुष है गांव में वो कई बार आजीविका के लिए दूसरे कामों में शामिल हो जाते हैं, कई जगहों पर तो पलायन की भी स्थिति रहती है, ऐसे में मजबूरी रहती है महिलाओं की, या फिर महिलाएं भी अब प्रशिक्षित हो रही हैं, जागरूक हो रही हैं और इसलिए वो और ज्यादा इन कामों में शामिल होती जा रही है? आप इसे किस रूप में देख रही हैं?
दोनों बातें हैं।
जी।
एक तो ये भी है कि जब पुरुष पलायन कर जाते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग या सर्विसेज में जाने के लिए, क्योंकि आजकल ये माना जा रहा है कि खेती जो है वो प्रॉफिट का बहुत नहीं दे पा रहा है किसानों को, तो इसलिए पुरुष जो हैं वो पलायन करते हैं।
हम्म। जी जी। हम्म।
तो फिर सारी खेती और बाकी घर का देख रेख वगैरह भी महिलाओं के हाथ में आ जाता है और फिर वो उसको चलाती हैं।
हम्म।
जो महिलाएं या जो पुरुष जिनके पास तो लैंड है, खेती है जिनके नाम से, उनको तो क्रेडिट और सब कुछ मिल जाता है और वो उसी को लेके आगे बढ़ाती हैं।
जी। हम्म। हम्म।
एक जागरूकता भी आई है क्योंकि सरकार ने भी स्कीमें चलाई हैं बहुत सी।
जी।
और मैं तो ये भी कहूँगी कि कई महिलाओं जो हैं वो बचत घट जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं उनके साथ भी जुड़ी हैं, जिसके कारण उनको जो एक इनकम बढ़ाना या एक इकोनॉमिक बेनिफिट मिलना चाहिए उसको भी वो ले रही, उनको मिल रहा है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो अपनी जो प्रोडक्शन है,
बिल्कुल बिल्कुल। तो पहले जो कहा जाता था कि ये जो आर्थिक मामले हैं वो सीधे पुरुषों के हाथ में होते हैं, अब ऐसा नहीं है, बल्कि महिलाओं की भागीदारी इसमें भी बढ़ने लगी है,
मैं ये नहीं कहूँगी कि महिलाओं के हाथ में आ गई, पर महिला बढ़ रही हैं उस तरफ, उस तरफ हिस्सेदारी बढ़ रही है महिलाओं की।
उसमें हिस्सेदारी बढ़ने लगी है। बिल्कुल बिल्कुल। पूजा जी, मैं यहाँ पर आपको शामिल करना चाहूंगी और आप जो हैं वो एक तरह से कई महिलाओं के लिए मिसाल हैं, जिस तरह से आपने इस कृषि के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए कई पुरस्कार भी आपको मिल चुके हैं। मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि जब आपने शुरुआत की, आपने अपनी पिछली पीढ़ियों को भी देखा, तो किस तरह की महिलाएं की महिलाओं की भागीदारी की जब हम बात करें, उसमें साल दर साल किस तरह के बदलाव आपने देखे हैं आते हुए?
पहले जब मैं मतलब मैं अलग हुई तो मेरे पास भी कुछ ज़्यादा खास नहीं था, लेकिन बचपन से ही मैंने खेती बाड़ी की थी।
हम्म।
और खेती बाड़ी करते करते तो मैंने सोचा कि क्यों ना, जैसे मैंने सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाई और कृषि विज्ञान केंद्र से ट्रेनिंग ली, तो ट्रेनिंग भी हमने उन्हीं चीज़ों की ली जो हमारे किसान भाई खेत में पैदा करते हैं, क्योंकि बचपन से हम देखते थे कि किसानों को ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिलता था और ना ही रेट अच्छे मिलते थे।
जी जी। ठीक है। हम्म। जी। हम्म।
तो जैसे कि किसानों की आय डबल करने की बात है, तो इसमें हमने जैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप बना के और महिलाओं को जैसे गेहूं से दलिया बनाना है तो बाजरे से हमने खिचड़ी बनाई, तो मेरा मानना है कि डबल की बजाय तीन गुना भी आय हो सकती है।
हम्म। मैं मीणा जी से इस पर ज़रूर एक प्रतिक्रिया चाहूंगी कि जो किसान हैं उनकी आमदनी दुगनी करने की मुहिम चल रही है, उसमें महिलाओं को जब तक सशक्त नहीं किया जाएगा इस लक्ष्य को प्राप्त करना शायद मुश्किल हो। आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे?
जी हाँ, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि महिला किसान अगर सही मायने में माना जाए तो भारतीय कृषि के एक तरीके से आधार स्तंभ हैं।
हम्म। हम्म। जी।
और वैल्यू एडिशन की जब हम बात करते हैं, क्योंकि दो के चार कैसे बनाने हैं, उसमें वैल्यू एडिशन एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, यानी परिरक्षण, परिसंस्करण, और वो ज़रूरी नहीं आप बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ में, फैक्ट्रीज में करें, अपने घर के स्तर पर, मतलब होम स्केल पे भी आप ट्रेनिंग लेके कृषि विज्ञान केंद्र किसानों की एक पाठशाला कह सकते हैं, हर ज़िले में उपलब्ध है।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
वहाँ से प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लेकर के महिलाएं, और जब आपके फल सब्जी ये सारे उत्पाद सस्ते हों बाज़ार में, तो उनमें वैल्यू एडिशन जैसे जैम, जेली, अचार, चटनी, मुरब्बा, ये सब बना के, या आप जैसे मसाले वाली फसलें हैं सुखा के उनको पीस के अच्छी ब्रांडिंग और पैकेजिंग करके अगर बेचते हैं तो निश्चित तौर पर आपको कई गुना ज़्यादा उसके दाम मिल सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म। जी, जी। बिल्कुल, मूल्य संवर्धन की बात हो रही है और खाद्य प्रसंस्करण की बात हो रही है। ऋतु जी, आप का ये विषय है, <laughs> आप इसी की महारत है, तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि कटाई के बाद के ये सारे जो काम होते थे ये महिलाएं पहले भी करती थी, लेकिन इसका जो वाजिब लाभ है वो उन्हें नहीं मिल पाता था।
जी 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 करती थी।
अब किस तरह से उन्हें इसका वाजिब लाभ जो है वो भी मिलने लगा है और आर्थिक रूप से वो मजबूत हुई हैं।
पहले जैसे कटाई के बाद हमारा जब भी अनाज आता था तो घर में हम अपने भंडारण के लिए रख लेते थे महिलाएं, उसका बाज़ार के लिए हम ज़्यादा सोचते नहीं थे, थोड़ा हमने बाज़ार के लिए रख लिया, बाकी घर के लिए सोच रख लिया।
जी।
तो उसमें प्रसंस्करण नहीं आता था कि हमें इसको प्रसंस्कृत करके बाज़ार में बेचा जा सकता है।
हम्म। हम्म।
जैसा बात हुई कि दुगनी आय करने की बात, तो मैं किसान भाइयों और अपनी बहनों से ये कहना चाहूँगी कि जब तक हम कृषि को एक बिजनेस, व्यवसाय के रूप में नहीं देखेंगे तब तक हमारी आय दुगनी नहीं हो सकती।
हम्म। जी।
और खाद्य प्रसंस्करण ऐसे में बहुत अच्छा विकल्प है और मैं कहूँगी बहुत आसान विकल्प है, जो कि आप, जिसमें आपको पढ़े लिखे होने की आवश्यकता नहीं है और आप, आपको बस तकनीकी जानकारी का ज्ञान होना चाहिए, जिसके लिए आपका हर ज़िले में कृषि विज्ञान केंद्र है और वो पूरी जानकारी आपको देने के लिए तत्पर है और तैयार है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
जब भी आप जाएं आप जानकारी लें, आप प्रैक्टिकल, क्योंकि हम लोग डेमोन्स्ट्रेशन के प्रदर्शन के द्वारा तकनीकी जानकारी देखें ताकि देख के सीखा हुआ ज़्यादा अच्छा याद रहता है बजाय कॉपी पेन से लिखा हुआ।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये जानकारी हमारी महिलाएं ले रही हैं और इसी प्रसंस्करण के क्षेत्र में काफ़ी महिलाएं हमारी आ रही हैं और कुछ ऐसे अनूठी अनूठी चीज़ें लेकर आ रही हैं, तो हम लोग देखते हैं तो वाकई हमें लगता है कि नहीं, हमारा, हम इनोवेटिव, हमारी तरफ नहीं, हमारी महिला किसान भी इनोवेटिव हैं जो नई नई तकनीकें लेके आ रही हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल। गार्गी जी, यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूँगी, आप बिल्कुल, अ, बिल्कुल ज़मीन से जुड़ी हुई हैं और महिला किसानों के साथ भी आपने बहुत कुछ काम किया है, उन्हें बहुत ही नज़दीक से आपने देखा परखा है। मैं ये जानना चाहती हूँ कि जिस तरह से आपने स्वयं सहायता समूह का जिक्र किया, उसी तरह से बाकी बातों का जिक्र हो रहा है जिसके जरिए महिला जो है वो आर्थिक रूप से अब स्वावलंबी हो रही है पहले के मुकाबले। क्या उनके सोच में आपने ये बदलाव आते हुए देखा है? अब ये किस तरह से आप इसे देखती हैं कि जब महिलाओं को आप देखती हैं कि वो आर्थिक रूप से स्व-, अ, जो स्वावलंबी है वो होने की दिशा में आगे बढ़ रही हैं?
देखिए, चाहे किसान हो या महिला हो, महिलाएं हों, देखा देखी से आदमी आगे बढ़ता है।
हम्म। जी। बिल्कुल।
अगर आपने किसी किसान महिला को या किसी महिला को देखा कि उसने एक एंटरप्राइज चालू किया है, चाहे मशरूम खेती हो, बी कीपिंग में हो, वर्मी कंपोस्ट हो, बहुत सी हैं, दूध में है, पोल्ट्री में है, आजकल तो कई चीज़ों में कई चीज़ें खुल गई हैं।
हम्म। जी।
तो जब आपको लगता है कि साथ वाली या कोई सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है बहुत सक्सेसफुल हो जाता है वहाँ की, क्योंकि कहीं ना कहीं एक महिला लीडर निकल आती है जो एक एग्जाम्पल बन जाती है कि उसको देख के दूसरी महिलाओं को भी लगता है कि क्यों ना हम भी ऐसा कर सकते हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी।
और आप ये देखिए कि सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में जो महिला जो अपना ऋण वापस करती हैं उनका रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, उनका करीब करीब शत प्रतिशत रिकॉर्ड है।
हम्म। हम्म। जी।
तो महिला इस बारे में सक्षम है, एक बार वो हाथ में ले लें।
हम्म।
पर मैं ये ज़रूर मानती हूँ कि चाहे एक्सटेंशन सर्विसेज हों चाहे के वी केज हों, उनको महिलाओं तक पहुँचना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। ठीक। हम्म।
ये कहना मतलब थोड़ा स्किल डेवलपमेंट, थोड़ा कैपेसिटी बिल्डिंग महिलाओं की करेंगे तो थोड़ा उनको प्रोत्साहन मिलेगा।
हम्म। जी। हम्म।
तो वो एक तो देखा देखी से कि दूसरे लोग अच्छा कार्य कर रहे हैं तो हम भी कर सकते हैं, और फिर थोड़ी सी और थोड़ा सा एक पुश पीछे से मिले तो उससे महिलाएं इस दिशा में और आगे बढ़ सकती हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल। और आपने महिला लीडर की बात की है तो हमारे सामने ही ऐसी एक लीडर मौजूद हैं। पूजा जी, मैं सिलसिलेवार ढंग से आपसे जानना चाहूंगी कि किस तरह से पहले आप जरूर खेती किसानी से महज जुड़ी हुई होंगी, वहां से धीरे-धीरे किस तरह से आपने उद्यम का रुख किया, ये हमें बताएं।
मैंने केवीके से जुड़ के और तभी काम शुरू किया था।
हम्म। जी।
धीरे धीरे जैसे एक ग्रुप से शुरुआत की, फिर और गांव में जितनी भी महिलाएं थी, मैंने सोया नट्स का लिया, रोस्टेड सोयाबीन होती है जो, उसी के साथ हमारे किसान भाई जो खेत में करते हैं पैदा, उन्हीं को मैंने उसमें जोड़ा।
तो पहले किस चीज का प्रशिक्षण लिया आपने? ठीक है। हम्म। हम्म। जी।
फिर धीरे धीरे एक ग्रुप से मैंने दूसरा ग्रुप बनाया और आज मैंने नौ स्वयं सहायता समूह बना के डेढ़ सौ महिलाओं को अपने साथ जोड़ा है।
हम्म। हम्म।
और आज हमने एक बेकरी यूनिट लगा के उसमें ऐसे बिस्किट हमारी महिलाएं ऐसी कुकीज़ बनाती हैं जो आज फाइव स्टार होटल में बिक रहे हैं।
हम्म।
और कभी नहीं सोचा था कि मेरे मतलब बहन ऐसे कुकीज़ बनाएंगी जो विदेश के लोग खाएंगे उनको।
वाह। जी। हम्म।
तो आज मतलब महिलाओं में काफ़ी जागरूकता भी आई है, क्योंकि पहले महिला घर तक सीमित थी, बाहर नहीं निकलने देते थे, खेती बाड़ी पशुपालन होता था, ज़्यादा पढ़ाई नहीं होती थी।
हम्म। जी।
लेकिन आज मेरी बहनें जो पढ़ी लिखी नहीं हैं वो भी इंग्लिश बोलती हैं, तो ये महिलाओं के लिए बहुत बड़ा बदलाव है।
जी। बिल्कुल, इस बात पे जोरदार तालियां हो जाए, खुद आप अपने लिए भी ये तालियां आप बजाएं। और इसी बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। और मीणा जी, आपने जैसे कि बताया कि सरकार भी प्रतिबद्ध है महिलाओं की बेहतरी के लिए और कई कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं। मैं देख रही हूँ कि महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना जो है इसमें बहुत सारी नई योजनाओं को भी जोड़ा जा रहा है। इकतीस मार्च तक की बात अगर आंकड़े को देखें तो पैंतीस लाख से ज्यादा महिलाएं इसका लाभ ले चुकी है। तो मैं जानना चाहूंगी इस परियोजना के तहत किस तरह के लाभ किसान, महिला किसानों तक पहुंचाए जा रहे हैं?
जी हाँ। महिला किसान सशक्तिकरण जो योजना है, हमारा ग्रामीण विकास मंत्रालय वो इसका संचालन कर रहा है और महिलाओं की बेहतरी के लिए जो भी कार्यक्रम महिलाएं खेती में करती हैं वो सभी कार्यक्रमों को इसमें सम्मिलित किया गया है।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म।
खासकर समूह बना करके उनको ट्रेनिंग देना और फिर उनको योजना के तहत जो अनुदान है या जो धनराशि है वो उपलब्ध कराना, उसकी मॉनिटरिंग करना, कहीं भी अगर कोई दिक्कत आती है या जो प्रावधान है गाइडलाइंस स्कीम की, उनमें बदलाव की ज़रूरत होती है समय समय पर उसमें बदलाव करना।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और जो सफल महिलाएं हैं जो कृषि के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम कर रही हैं, चाहे वो डेयरी सेक्टर में हो, पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट में हो या हॉर्टिकल्चर यानी बागवानी में, किसी भी क्षेत्र में उनको चिन्हित करके उनकी सफलतम जो कहानियां हैं, जो सक्सेस स्टोरीज हैं, उनको भी दूसरी महिला किसानों को Doordarshan के माध्यम से या जो दूसरे माध्यम हैं उनसे दिखाना यानी मोटिवेट करना, तो जिससे ज़्यादा से ज़्यादा महिला किसान उसमें जुड़ सकें और सरकार के द्वारा जो योजना चलाई जा रही है उसका लाभ ले सकें।
जी। हम्म। हम्म। ठीक है। जी। हम्म। जी, जी। हम्म। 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 बिल्कुल, योजनाओं का लाभ लेने की बात हो रही है तो यहाँ पर मैं जेंडर बजटिंग की बात भी उठाना चाहूंगी। गार्गी जी, जेंडर बजटिंग की बात की जाती है और सरकार ने अपनी प्रतिबद्धता जताई है कि योजनाओं का जो तीस फीसदी है वो महिलाओं के लिए होगा। इसका लाभ किस रूप में आप देख रही हैं महिलाओं को पाते हुए?
धीरे धीरे आ रहा है महिलाओं को इसका लाभ। मैं ये नहीं कह पाऊँगी अभी कि एकदम से इसका लाभ आ गया, क्योंकि एक जागरूकता भी चाहिए और जो स्कीम्स को हैं उनको महिलाओं तक पहुंचने में थोड़ा समय ज़्यादा लगता है, क्योंकि महिलाओं को घर के काम काजों से, जैसे इन्होंने बताया, उधर से टाइम निकाल के निकल के आना है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इवन सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए महिलाओं को घर से बाहर निकल के आना है, उनको एक अवेयरनेस करनी है, जैसे इन्होंने कहा एक मोटिवेशन करना है।
जी। हम्म।
तो अगेन ये सारे जो स्टेप्स अभी लिए जा रहे हैं और एक जागरूकता बन रही है, एक अवेयरनेस आ रही है, तो थोड़ा समय तो लगेगा, लेकिन दिशा ठीक है।
हम्म। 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 दिशा ठीक है, बिल्कुल, बहुत ही अच्छी बात आपने कही है। और इसके साथ ही रितु जी, आपसे मैं जानना चाहूंगी कि केवीके के माध्यम से आप सीधे महिलाओं से जुड़ी रहती हैं, ऐसे में जब महिलाओं को सशक्त करने की बात कर की जा रही है तो ठीक है, इसका एक आर्थिक पहलू तो है ही, लेकिन इसके साथ ही कुपोषण की जो समस्या है और इस तरह की कई समस्याओं का निदान महिलाओं के सशक्तिकरण में ही क्या आप देखती हैं?
दिशा ठीक है। जी। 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 जी, बिल्कुल देखती हूँ। और मैं अपने जैसे क्षेत्र की ही बात करूँ तो हमने टेस्ट हमने किए थे अ, सरकार के हॉस्पिटल के द्वारा आ, आ, इसका एनीमिया का को, यानी कि आयरन डेफिशिएंसी का, तो उसमें हमने पाया कि साठ प्रतिशत जो महिलाएं थी एनीमिक थी और उसका सीधा कारण हमारा कुपोषण है और सबसे ज़्यादा नुकसान भी होता है।
हम्म। जी, जी। हम्म। जी। हम्म।
तो ऐसे में हमने उनको यही शुरू किया काम वहाँ पे कि जो भी हमारे पास आसपास हरी सब्जियाँ उगाई जा रही हैं उनका आप भोजन में इस्तेमाल कैसे करें, किस तरीके से करें और उनका परिरक्षण कैसे करें और उनका प्रसंस्करण कैसे करें जब वो मौसम में उपलब्ध ना हो।
जी। हम्म।
इस तरीके से उनको जानकारी हम लोग सशक्त कर रहे हैं अगर बात करें पोषण की।
ठीक है। हम्म। जी।
और फिर बात आती है कि क्योंकि अब इकोनॉमिक जैसे दृष्टि से बात करें तो हमारे यहाँ भी स्वयं सहायता समूह बनाए गए हैं, क्योंकि बैंक अब काफ़ी इच्छुक है महिलाओं को देने में।
हम्म। हम्म।
और जैसे कि एक जो मुद्रा योजना है तो उसके तहत भी कई महिलाओं ने हमारे यहाँ पे काम शुरू किया है, क्योंकि काफ़ी कम रकम है, काफ़ी और कम अमाउंट है, तो जिसमें महिलाएं हिचकती नहीं है कि इतनी इतनी अमाउंट हम चुका सकते हैं।
जी, जी। हम्म।
कुछ महिलाएं हमारी आई भी हुई हैं जो थोड़ा उसका लाभ बताएंगी, उन्होंने कैसे किया, क्या उससे काम किए।
जी, जी। हम्म।
तो इस तरीके से आर्थिक दृष्टि से भी वो फ़ायदा इसका उठा रही हैं।
जी।
पर अभी हाँ, अभी है, अभी और हमें आगे इसके लिए चलना है, कृषि विज्ञान केंद्र को आगे बढ़ना होगा ताकि हमारी महिलाएं जो हैं, हम जब थोड़ी बात कर रहे हैं तीस प्रतिशत की, तो ताकि वो सौ प्रतिशत तक पहुंच पाएँ।
जी। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। पूजा जी, यहाँ पर मैं आपसे कुछ उदाहरण जानना चाहूँगी। महिलाओं के सशक्तिकरण से कई परिणाम सामने आते हैं, इसकी बात हम कर रहे हैं। ऐसे ही कोई उदाहरण अगर आप बता सके कि आपने अपने समाज में देखा हो कि एक महिला एक, जब वो सशक्तिकरण उनका हुआ है या आर्थिक रूप से स्वावलंबी हुई है, तो किस तरह से परिवार के जीवन स्तर पर भी उसका असर पड़ा है?
देखो, एक कमाई जब होती है तो घर के खर्चे चलाने बड़े मुश्किल हो जाते हैं, लेकिन महिला भी साथ में जब मिल के कमाती है, अपने पति का साथ देती है, तो समाज में भी उसका दर्जा बढ़ता है, क्योंकि उसके बच्चे अच्छे से पढ़ पाते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और जैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप की बात मैं बता दूं तो अगर ग्रुप में महिलाएं जुड़ के काम करेंगी तो और महिलाओं के घर में भी मतलब रोजी रोटी अच्छे से चलेगी और वो आर्थिक रूप से भी सशक्त होंगी।
हम्म। जी। हम्म।
बाकी जैसे हमारे किसान भाई जो होते हैं, पहले महिलाएं होती थी किसानी करती थी, तो जैसे आलू होता है वो पचास रुपये मतलब धड़ी मिल जाता था पाँच किलो, लेकिन अगर हमारे हम मूल्य संवर्धन करेंगे तो आलू चिप्स बना के और एक आलू की कीमत दस रुपये ले सकते हैं।
हम्म। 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 जी, जी, बिल्कुल।
तो इससे क्या है, महिलाओं में बदलाव भी आया है और उनकी एक इज्जत जो उन्हें मिलनी चाहिए वो भी इनको मिली है, क्योंकि आज ये सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ के जैसे इन्होंने कभी भी पैसे की ज़रूरत पड़ती है घर वालों को तो ये ग्रुप से निकाल के उनको पैसे देती हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
पहले क्या था कि इनको मांगना पड़ता था, लेकिन आज हरियाणा राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन से भी मैंने नौ के नौ ग्रुप को अपने को जोड़ रखा है और उसके ऊपर पीवी सहयोग नाम का ग्राम संगठन बना रखा है, जिसमें हरियाणा राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन की तरफ से एक ग्रुप को पचास हज़ार रुपये मिलते हैं और रेनुअल फंड मिलता है हर ग्रुप को दस हज़ार रुपये
हम्म। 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 जी। हम्म। ठीक है, ठीक है। हम्म। तो ज़ाहिर है जब परिवार को इस तरह से वो सहारा देती है और साथ देती है तो परिवार में भी उनका रुतबा बढ़ता है।
बढ़ता है।
गार्गी जी से किस रूप में देखती हैं आपकी जो निर्णय लेने की क्षमता है वो महिलाओं में किस तरह से बढ़ रही है इसकी वजह से, और जब महिलाओं में निर्णय लेने की क्षमता बढ़ेगी तो जाहिर तौर पर जो ग्राम में और समाज में जो कुरीतियां, अंधविश्वास है, उससे लड़ने की क्षमता भी उससे ही बढ़ती है।
निश्चित रूप से महिलाओं को अगर ये डिसीजन मेकिंग का उनको मौका मिलता है तो वो ज़रूर लेती हैं।
हम्म। जी। हम्म।
और इन्होंने जैसे बताया कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप के घर के कामों में मदद करती, मैंने तो यहाँ तक जाना है कि जो कि, कई किसानों के ऊपर जो ऋण है वो ऋण को भी चुकाने के लिए महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप से पैसा निकाल के दे पा रही हैं, शायद चाहे पूरा ना हो पर थोड़ा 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 करके मदद वो कर रही हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म, लेकिन मदद तो करती हैं। हम्म, बिल्कुल।
एक तरह से उल्टा प्रवाह चल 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 रहा है।
हम्म। जी।
तो इस तरह से काफ़ी इससे मदद मिल रही है।
हुँ। बिल्कुल, और समाज में फैले जो अंधविश्वास, कुरीतियाँ हैं, क्या आपको अ, ने देखा कोई उदाहरण आपके सामने कि उससे लड़ने की क्षमता भी महिलाओं में बनी है?
कुरीतियों का तो मैं एकदम से आपको नहीं बता पाऊँगी, लेकिन मेरे को ये पता है कि विदर्भा में जहाँ की कई किसानों के सुसाइड्स हुए हैं, आत्महत्याएं हुई हैं, वहाँ पे एक आध, मतलब कई केसेस हैं, एक आध जिसका ज्ञात मुझे है कि एक महिला यवतमाल की जब उनके पति ने आत्महत्या कर ली तो उन्होंने ज़मीन उनको, क्योंकि जॉइंट फैमिली थी तो ज़मीन तो उनके नाम नहीं की गई, लेकिन उनको और उनको अपना घर चलाना पड़ा, किस तरह से दो बच्चे थे, एक बेटी भी थी, और किस तरह से उनको जूझी वो।
हुँ। हुँ। जी। हुँ। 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 जी। हुँ। हुँ।
तो पहले तो कुछ भी नहीं उनको पता था, फिर उन्होंने धीरे धीरे पता करा किसी एनजीओ की हेल्प से, उन्होंने पता करा, पता लगाया कि उनके ये अधिकार हैं, ये उनको मिल सकता है, क्रेडिट भी मिल सकता है, बीज वगैरह के लिए भी और बाकी जो चीज़ें हैं उसके लिए भी उनको हेल्प मिल सकती है।
हुँ। ठीक है। हुँ। हुँ।
इस तरह से करके उन्होंने अपने आप को सशक्त किया और आज वो एक उदाहरण बनी हुई है दूसरी ऐसी महिलाओं के लिए।
जी। हुँ। हुँ। जी। बिल्कुल, तो मीणा जी जैसे हमने देखा कि कई बार महिलाओं को जानकारी तक नहीं होती है कि उनके अधिकार क्या है। ऐसे में उन तक जागरूकता पहुंचाने के लिए क्या कुछ किए जा रहे हैं?
जागरूकता का जहाँ तक सवाल है, जैसे हम ऑल इंडिया रेडियो, Doordarshan, समाचार पत्र, इसके अलावा कृषि मेले, इनका भी आयोजन करते हैं देश भर में समय समय पर, और उनमें आमंत्रित करते हैं महिलाओं को, महिला कृषकों को।
हुँ। हुँ। जी, जी।
वहाँ पर कृषक और वैज्ञानिक गोष्ठियाँ होती हैं, कृषि के विकास से जुड़े हुए जो अधिकारी हैं उनसे भी संवाद होता है, और कृषि साहित्य भी काफ़ी बड़ी संख्या में वहाँ पर बांटा जाता है।
हुँ। जी। हुँ।
और एक और हमारा टोल फ्री नंबर है किसान कॉल सेंटर, जिसका नंबर है अठारह सौ एक सौ अस्सी पंद्रह इक्यावन।
जी। जी।
देश की 22 प्रमुख भाषाओं में किसानों को ये सलाह देता है मुफ्त में।
हुँ। हुँ। जी।
सुबह छः बजे से रात्रि दस बजे तक कोई भी महिला हो, पुरुष हो, कोई भी किसान कहीं से भी फ़ोन करेगा, उनको अपनी भाषा में सादा तरीके पर जवाब मिलेगा।
हुँ। हुँ। जी।
और जवाब देने के बाद में जो हमारे विशेषज्ञ हैं, जिनको हम फार्म टेली एडवाइज़र बोलते हैं, वो एक मैसेज भी भेजते हैं लिख के, जिससे कोई चीज़ भूले नहीं, वो देख के उसको ठीक से याद कर सकें।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो ये मुफ्त सेवा है और साल के तीन सौ पैंसठ दिन, यानी होली दिवाली में भी ये सुविधा उपलब्ध है।
जी, जी। हुँ। जी। बिल्कुल।
तो काफ़ी अच्छा अच्छी व्यवस्था है सरकार की किसानों को जानकारी देने के लिए।
हुँ। जी। हुँ, हुँ।
और जो प्रमुख सीजन है हमारे फसलों के, रबी और खरीफ, उससे पहले हम कई तरह के अभियान भी चलाते हैं, जिसमें किसानों को ब्लॉक और ज़िले स्तर पर आमंत्रित करके और संपूर्ण जानकारी दी जाती है।
हुँ। जी। हुँ। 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 बिल्कुल, तो कई तरह के अभियान चलाए जा रहे हैं महिला किसानों को सशक्त करने के लिए, और हम देखते हैं किस तरह से आंकड़े भी बता रहे हैं कि महिला किसानों की तादाद भी बढ़ रही है और उनको और सशक्त करने के फायदे भी बहुत हैं। लेकिन किस तरह की चुनौतियां उनके सामने हैं, किस तरह की समस्याओं से दो चार उन्हें होना पड़ता है, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन फिलहाल वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। आप बने रहें Doordarshan Kisan पर।
क्या आप किसी बीमारी से परेशान हैं? चाहते हैं डॉक्टर की सलाह? तो हम हैं आपके साथ। बताएंगे आपको जीने की राह। समस्याएं आपकी, समाधान देश के मशहूर विशेषज्ञों के। घर बैठे बात करें देश के जाने माने डॉक्टरों से। हमारे लाइव प्रोग्राम स्वस्थ किसान में हर शनिवार शाम छह बजे से सात बजे तक।
बादलों की लुका छिपी, बारिश का हाल, बर्फ की चादर, बदलता रुख हवाओं का और मौसम के लिहाज से कैसे करें खेती और भी बहुत कुछ। मौसम खबर लाइव रोजाना सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर, शाम पाँच बजे और सात बजकर तीस मिनट पर। ब्रेक के बाद Doordarshan किसान पर खास कार्यक्रम वाद संवाद में आपका फिर से स्वागत है। आज हम कृषि में महिलाओं का योगदान विषय पर चर्चा कर रहे हैं और इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। मीणा जी, आंकड़े ये बताते हैं कि जो कृषि कार्यों में महिलाओं की भागीदारी है वो लगभग सत्तर फीसदी है, लेकिन वहीं हम ये भी देखते हैं कि अगर जमीन पर हक की बात करें तो वो महज दस फीसदी है। इस आंकड़े को आप किस तरह से देखते हैं?
जी हाँ, आपने सही कहा।
हम्म।
ज़मीन पर हक की जो मैं बात समझ रहा हूँ आप कहना चाह रही हैं कि जो ज़मीन, जो लैंड होल्डिंग है, मालिकाना हक, वो महिलाओं के नाम से बहुत कम है और ये बहुत बड़ी समस्या है कि इसी की वजह से कृषि के क्षेत्र में महिलाओं को जो अधिकार मिलने चाहिए वो नहीं मिल पाते।
जी। मालिकाना हक जो जमीन का। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
उनके नाम से ज़मीन नहीं होने के कारण लोन सैंक्शन कराना है या कोई दूसरी योजना का फ़ायदा लेना है, उसमें दिक्कत आती है।
हम्म। जी। हम्म।
तो इसके लिए सरकार भी प्रोत्साहन देती है समय समय पर।
हम्म।
जैसे महिला के नाम से मान लो ज़मीन खरीदते हैं या ट्रांसफ़र करते हैं तो जो रजिस्ट्रेशन चार्ज है उसमें कुछ छूट दी जाती है और कई राज्यों ने ये किया है।
हम्म। हम्म। जी। ठीक है। हम्म। हम्म।
तो सरकार के संज्ञान में है और धीरे धीरे फ़ायदे को देखते हुए जो पुरुष किसान है वो महिलाओं के नाम से भी ज़मीन की खरीद करते हैं या अपनी ज़मीन को उनके नाम भी करते हैं।
जी, जी। हम्म। हम्म।
तो उससे सशक्तिकरण का ये भी एक माध्यम है, क्योंकि उनके नाम से।
बिल्कुल। जी, जी। रितु जी, ऐसे में जबकि हम देख रहे हैं कि किस तरह से कृषि से जुड़े हर एक कार्यों में बहुत ज़्यादा भागीदारी महिलाओं की है, लेकिन इसे अभी भी इस तौर पर देखा जाता है कि महिलाएं हाथ बटा रही हैं, किसान का दर्जा उनको अभी भी उसको मिला नहीं है और ऐसे में किस तरह की जो योजनाएं हैं उसका फायदा उठाने से वो वंचित रह जाती हैं अक्सर।
जी। एक तो मैं इसमें कहना चाहूँगी कि थोड़ी सी हमारी महिलाओं में भी अभी हिचक है, वो आगे आने में थोड़ा सा अभी भी हिचकिचाती हैं, क्योंकि वो सोचते हैं कि हम ये उनको सोचती हैं कि हम ये काम कर रहे हैं सही कर रहे हैं कि नहीं, क्योंकि अभी तक वो जो भी काम करती हैं पुरुषों से पूछ के ही करती हैं।
हम्म। ठीक है। हम्म।
इसीलिए एक तो हिचक हमें मतलब उन्हें ख़त्म करनी होगी और वो जागरूकता से ही आएगी, थोड़ी-थोड़ी आ भी रही है क्योंकि स्वयं सहायता समूह एक बहुत बड़ा उदाहरण है उस चीज़ के लिए।
जी, जी। हम्म। हम्म। जी।
तो उस वो हिचक जब तक हम ख़त्म नहीं करेंगे तब तक हम आगे नहीं आ पाएंगे। ये हमारी महिलाओं को सोचना होगा और थोड़ा-थोड़ा सोच रही हैं, पर अभी भी समय लगेगा इसमें, हम ये कहना ये कहना चाहेंगे।
हम्म। जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ऐसे में गार्गी जी, क्या आप अभी भी जो महिला किसान हैं उनमें एक पहचान का संकट देख रही हैं, और जिस तरह ज़मीन के मालिकाना हक की बात हो रही है, ये किसी सरकारी प्रयास के साथ-साथ एक सामाजिक जो है सवाल उस तौर पर आप देखती हैं इसे?
बिल्कुल, ये सरकारी के बजाय सामाजिक ज़्यादा है।
हम्म। जी।
आप देखेंगी कि महिलाएं मीटिंग्स में भी नहीं आती हैं।
हम्म।
हम्म।
हमारे यहाँ कई जगह पर्दा सिस्टम भी है, कई जगह जो है पुरुष प्रधान तो है ही हमारा देश, क्या पूरा विश्व ही है एक तरह से।
जी, जी। हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म।
तो आगे महिला कह करती हैं बचत, ये जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं इनमें महिला आ रही हैं, पर वो अपने अपना समूह बना के।
हम्म। जी।
जहाँ तक ज़मीन का हक है, मैंने आपको एक, एक उदाहरण दिया एक महिला का कि उनके पति भी नहीं रहे, उसके बाद भी उसको ज़मीन पे हक न, हक नहीं दिया उसके परिवार, परिवार के अंदर।
हम्म, बिल्कुल। उसका हक नहीं मिल पाया। हम्म। हम्म।
तो बाकी तो फिर, अ, अ, हिंदू सक्सेशन एक्ट के अंतर्गत या जो भी हमारे लॉज हैं उसके अंतर्गत भी महिलाओं को अभी हक नहीं मिल रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे प्रॉपर्टी में नहीं मिलता है शहरों में, ऐसे गांव में जो है वो लैंड होल्डिंग्स में नहीं मिल रहा है।
जी। नहीं मिल पा रहा है, बिल्कुल।
तो एक ये निकाला गया कि संयुक्त नाम से बनाया जाए, संयुक्त नाम से रजिस्ट्री की जाए, पति पत्नी का दोनों नाम, दोनों का नाम हो।
जी। हम्म।
तो कुछ, कुछ प्रदेश ऐसे कर रहे हैं।
हम्म।
ये एक बीच का तरीका निकाला गया कि भाई उनको मालिकाना हक ना देके उनको संयुक्त हो, या जैसे इन्होंने बताया कि, अ, अ, महिला के नाम से अगर आप लेंगे तो आपको थोड़ा फीस वगैरह माफ़ हो जाएगी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। पूजा जी, इस पर आपकी भी मैं राय जानना चाहूंगी। आपको क्या लगता है कि किस तरह का लाभ महिलाओं को होगा अगर उन्हें यह हक मिलता है?
अगर महिलाओं के नाम ज़मीन होगी तो महिलाएं अपनी मर्जी से उसमें कुछ भी खेती कर सकती हैं, जो उनका मन करेगा।
हम्म। जी, जी।
अब तो जो परिवार वालों ने बोल दिया उसी के मुताबिक चलना है, नहीं तो अपनी मतलब जैसे कुछ भी चीज़ उसमें उगा के और उसको प्रोसेसिंग करके वो कुछ भी बना सकती है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
एलोवेरा की खेती महिला कर सकती है, आलू की खेती महिला कर सकती है।
जी। हम्म।
लेकिन जब किसी दूसरे के नाम ज़मीन होती है तो वो मतलब अपना हक नहीं जता सकती उसके ऊपर, और कोई उसकी मानता भी नहीं।
जी, जी।
और कुछ महिलाएं ऐसी हैं जो पर्दे में, देखो आज भी महिलाएं काफ़ी सारी हैं, लेकिन पर्दे से बाहर निकलकर उनको अपना हक जानना होगा।
हम्म। जी। हम्म।
कुछ महिलाएं ऐसी हैं जो कोशिश ही नहीं करती, लेकिन उनको ये कोशिश करनी पड़ेगी, आज नहीं तो कल।
जी। हम्म। जी, बिल्कुल।
लेकिन सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से मीटिंग वगैरह होती हैं, उनमें ज़रूरी नहीं है कि वो पैसे से ही मीटिंग की जाती है, उसमें हर बीमारी के बारे में महिलाओं को बताया जाता है।
हम्म। जी।
पहले महिलाओं को इतना नॉलेज नहीं होता था, जैसे मलेरिया जब चलता है, डेंगू जब होता है तो उनको कैसे साफ सफाई रखनी है, ये सारी मीटिंग में उनको सलाह दी जाती है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी जी। ये जो महिला मंडल चर्चा का आयोजन अब किया जा रहा है मीणा जी, क्या उसका मकसद भी ऐसा ही कुछ है?
जी हाँ, ख़ास तौर पर जो भी चर्चा करते हैं या कॉन्फ्रेंस, सेमिनार, वर्कशॉप, ये कार्यक्रम जो आज भी हम कर रहे हैं, इसका सीधे तौर पर जागरूकता पर असर पड़ता है और कौन सी योजनाएं हैं, कैसे महिलाएं जागरूक हों, उनका कैसे वो लाभ ले सकती हैं।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये हम समय समय पर इसीलिए ये चर्चाएं करते हैं, चाहे Doordarshan पर हो, ऑल इंडिया रेडियो पर हो, कृषि मेलों में, सेमिनारों में।
हम्म।
तो ये जागरूकता का ही एक पार्ट है।
बिल्कुल।
और जागरूक
और जागरूकता हो तो महिलाएं अपने हक की बात खुद ही कर सकती हैं।
जी हाँ,
महिला कृषकों तो 2001 के जनगणना में जहां महिला कृषक श्रमिक की यहाँ पर बात कर लूं मैं, तो चौवन दशमलव दो फीसदी थी हिस्सेदारी, तो अब वो तिरसठ बढ़कर 2011 के जनगणना में हो गई है। यानी कि जो महिला श्रमिक हैं उनकी संख्या लगातार बढ़ी है, लेकिन इसके बावजूद उनमें समस्या ये देखी जा रही है कि मजदूरी उन्हें पुरुषों के मुकाबले कम मिल रही है।
नहीं मिलती, महिला का योगदान लुप्त है।
हम्म। जी।
किसानी में महिला का यो, योगदान लुप्त है, जबकि महिला जहाँ जब वो खेती
हम्म।
बिजाई,
बिजाई होती है, उसके बाद हार्वेस्ट होता है, उसके बाद वो सब सफाई
जी। हम्म।
स्टोरेज और
भंडारण वगैरह
वगैरह होती है, स्टोरेज है, भंडारण है, सब में उनका
हाँ, भंडारण ठीक है। हम्म।
सब में वो होती है।
योगदान है, पूरा योगदान है, पुरुषों से ज़्यादा भी है
जी। हम्म।
हम्म।
घर के अलावा।
हम्म।
जी।
उसके बावजूद भी उनकी जो खे, खेती
गिनती।
हम्म।
उनका कहीं पे नाम नहीं।
तो इसका निदान आप किस रूप में देखती हैं, क्या किया जाए?
मैं एक तो ज़मीन बहुत ज़रूरी है, दूसरा हर जगह मैं मानती हूँ कि थोड़ा सा पुरुष को हटना पड़ेगा कि महिला को आप उतनी जगह दें कि उतनी स्पेस हो।
जी। हम्म। जी। हम्म।
दूसरा है कि हम महिला की जो प्रोडक्टिविटी है, जो इकोनॉमिक एक्टिविटी में जो एक उनका जो एक योगदान है, उसको हम नहीं गिन रहे।
हम्म। हम्म। जी। ऋतु जी, जैसे कि अभी भी पुरुषों की प्रधानता की बात हो रही है खेती किसानी में, बाकी तमाम समाज में तो है ही।
जी।
ऐसे में कई कार्य ऐसे होते हैं जो पुरुष तो करते हैं खेती किसानी में, लेकिन उसके लिए मशीनें उन्हें आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं।
हाँ जी।
लेकिन कई कृषि कार्य जो महिलाएं करती है उनको आसानी से मशीनें भी नहीं होती है या मशीनें उनके इस्तेमाल लायक भी नहीं होती है। तो ऐसे में किस तरह की समस्याओं से जूझना पड़ता है उन्हें?
ऐसे में मैं बताना चाहूँगी कि एक संस्थान है हमारा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का भोपाल में, जो कि महिलाओं के लिए जो कि कृषि कार्य में जो यंत्र इस्तेमाल होते हैं, जैसे कटाई वगैरह की बात करें तो उनके काम के अनुरूप वो यंत्र बनाए गए हैं और उनको इस्तेमाल करने के लिए बताए जा रहे हैं, ताकि उनका जो है समय उसमें कम लगे, उनको जो परिश्रम है वो कम हो और वो उस और जो उत्पादन है वो ज़्यादा हो सके।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
तब ऐसे इम्प्लीमेंट्स आने शुरू हो गए हैं और धीरे-धीरे हमारे क्षेत्र में इस्तेमाल भी हो रहे हैं।
हम्म।
बाकी सरकार भी अपनी योजनाओं के तहत भी।
जी, जी। तो मीणा जी, आप हमें बताएं कि इस तरह के यंत्र जो महिला के इस्तेमाल के लिए सुलभ हो, इसके लिए उन्हें उपलब्ध कराया जाने के लिए, उन्हें उसके बारे में प्रशिक्षित करने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है?
एक तो इस तरीके के जो यंत्र हैं जिन्हें हम जेंडर फ्रेंडली टूल कहते हैं या महिलाओं के लिए बहुत उपयोगी जो औजार हैं कृषि के, उनकी एक किताब भी हम लोगों ने निकाली है कृषि मंत्रालय की ओर से।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
जेंडर फ्रेंडली टूल में सभी तरह के बुवाई से लेके कटाई, कटाई उपरांत तक जो भी काम आते हैं यंत्र, और हमारा जो मशीनरी संभाग है, मशीनरी डिवीज़न, वो अपनी कई योजनाओं के माध्यम से उन पर अनुदान यानी वित्तीय मदद भी उपलब्ध कराता है।
हम्म। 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 हम्म।
प्रशिक्षण का जहाँ तक सवाल है, कृषि मंत्रालय के भी चार संस्थान हैं देश में जो प्रशिक्षण स्पेसिफिक देते हैं, ट्रैक्टर ऑपरेशन से लेकर छोटे छोटे टूल्स पर भी कैसे उनको इफेक्टिवली ऑपरेट करना है, कम से कम श्रम से ज़्यादा से ज़्यादा कैसे काम कर सकती हैं महिलाएं उस पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके अलावा कृषि विज्ञान केंद्र जो हैं वहाँ पर भी मशीनरी के उपयोग पर, उनके रखरखाव पर प्रशिक्षण दिया जाता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और खरीदने के लिए जैसे बहुत सी मशीनें, अगर बड़ी मशीन भी महिला किसान समूह के तौर पर कोई लेती हैं, भले उनको उसके लिए ड्राइवर रखना पड़े, उसके लिए 80% तक अनुदान की व्यवस्था है कस्टम्स हायरिंग सेंटर खोल के, और वो आसानी से मिलता है, तो उसको आप किराए पर दे सकते हैं, अपने समूह की इनकम बढ़ा सकते हैं और अपने अपने कार्य उससे कर
जी, जी। हम्म। जी। हम्म। ठीक है।
कर सकते
सकते हैं।
जी। रितु जी, यहाँ पर हम उद्यम की भी बात कर रहे हैं जिसमें महिलाएं जुड़ रही हैं।
जी।
आपका अनुभव क्या कहता है, वो कौन से पड़ाव होते हैं जहाँ पर महिलाओं को सबसे ज्यादा चुनौतियों का सामना करना पड़ता है? अब उसके बारे में हमें बताइए।
बाजार।
जी, जी।
बाजार करने में सबसे ज़्यादा उनको दिक्कत आती है।
हम्म।
वो कहती हैं हम बना तो देंगे पर बाज़ार हमारा कौन करेगा, क्योंकि वो घर से निकलने में वो उनको थोड़ी दिक्कत है और अभी भी काफ़ी दिक्कत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं अगर दिल्ली जैसे शहर की बात करूँ तो वहाँ पे भी।
जी, जी।
तो उसमें यही है कि अब धीरे-धीरे उनको करा जा रहा है कि आप बाज़ार के लिए हम लोग ये कृषि विज्ञान केंद्र के या मंत्रालय के थ्रू जो भी प्रदर्शनियाँ लगाई जाती हैं तो उनको वहाँ पे ले जाया जाता है कि वहाँ पे अपने प्रोडक्ट्स रखिए, दिखाइए लोगों को थोड़ी सी, ताकि उनकी जो हिचक है वो कम हो।
हम्म। जी।
वो आ, कम, ताकि वो उसको फिर आगे बेच सके। पर अभी भी एक मैं कहूँगी एक बहुत बड़ा अभी भी चैलेंज है बाज़ार करना।
हम्म। हम्म।
सीखने में वो माहिर है, सीख वो जो भी उनको सिखाएंगे सब सीख लेती हैं और बहुत अच्छे से ईमानदारी से सीखती हैं, पर बाज़ार करने में भी उनको दिक्कत आ रही है।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
ये सबसे बड़ी चुनौती है आज के लिए।
बिल्कुल, तो कुछ चुनौतियां भी है यहाँ पर महिला किसानों के सामने। और इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में भी बहुत सारे महिला किसान मौजूद है जिनसे आगे हम बात करेंगे, लेकिन फिलहाल कार्यक्रम में वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। हम जल्द हाजिर होंगे, आप बने रहें Doordarshan Kisan पर।
हम आ रहे हैं आपके गांव।
घूमते फिरते का कारवां पहुंच चुका है मथुरा में।
हम आ पहुंचे हैं कांगड़ा जिले में।
सामान्य ज्ञान के पूछेंगे सवाल।
वार्षिक पुष्कर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? इनमें से क्या जैविक रूप से नष्ट नहीं होता है? इसके लिए इनके पास चार ऑप्शंस हैं।
देखें घूमते फिरते रविवार सुबह सात बजकर तीस मिनट पर।
सितारों की दुनिया, सुरों की मिठास, फिल्मी सफर का हर एक मोड़, लेजेंड्स की कुछ दिलचस्प बातें, अदाकारी, अंदाज और अदाएं, सिर्फ हमारी जुबानी। तो देखना ना भूलिए चित्रहार।
हर शुक्रवार रात नौ बजकर तीस मिनट पर।
ब्रेक के बाद आप सभी का फिर से स्वागत है Doordarshan Kisan पर। आज हम वाद संवाद में कृषि में महिलाओं का योगदान विषय पर चर्चा कर रहे हैं। यहाँ पर मेरे साथ बहुत सारी महिला किसान मौजूद है जिनसे आज हम बातचीत करेंगे। तो यहाँ पर आप सभी से मैं बातचीत करना चाहूंगी और ये जानना चाहूंगी कि महिलाओं की भागीदारी किसानी में बढ़ रही है, सरकार भी बहुत तरह की योजनाएं लेकर आ रही है, किस तरह से महिलाओं की भूमिका को आप लोगों ने बदलते हुए देखा है, जरूर बताएं। और विशेषज्ञ मेहमान हमारे साथ मौजूद है तो कुछ सवाल भी आप पूछ सकती हैं। जी हम्म।
नमस्ते मैम, मेरा नाम सविता है, मैं चंदू गांव से हूँ, पूजा शर्मा के गैल जुड़ रही हूँ।
जी
जी हम बहुत बढ़िया कुकीज़ बनाते हैं, बिस्किट बनाते हैं, पेटीज बनाते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है, हमें बहुत प्रॉफिट भी मिलता है।
हम्म। हम्म। जी। तो पूजा जी ने हमें यहाँ पर यह भी बताया है कि कई महिलाओं ने जो सरकारी योजनाएं हैं, ऋण है, उनका लाभ भी उठाया। क्या आप भी उन्हीं में से एक हैं?
हाँ जी हाँ लगा उठाया जी हमें जो दिक्कत आती है घर में कभी तो हम लोन भी उठाते हैं, उसको वो वापस भी करते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
बहुत अच्छा लगता है हमें और हमें बहुत फ़ायदा होता है।
हम्म। हम्म।
जैसे हम काम करते हैं हमें बहुत अच्छा लगता है, बहुत फ़ायदा होता है।
जी, बहुत बढ़िया। आप कुछ यहाँ पे कहना चाहेंगी, कोई सवाल पूछना चाहती हैं?
जी।
हम्म।
आप सभी को नमस्कार।
हम्म।
<clears throat> मेरा नाम सीमा त्यागी है और मैं गांव खेड़की माजरा गुड़गांव से हूँ।
जी। ठीक।
हमने भी ऐसे ही जैसे पूजा जी ने ट्रेनिंग ली, केवीके से एक ट्रेनिंग ली और उसी से वही ट्रेनिंग लेके आज हम काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो उसी ट्रेनिंग के थ्रू हमने मतलब काफ़ी सामान बना के बेचा भी, समस्याएं भी आई, लेकिन जहाँ जहाँ समस्या आई है हमें केवीके से काफ़ी सपोर्ट मिला।
जी। हम्म। हम्म।
हम लोगों ने सेल्फ हेल्प ग्रुप बना रखे हैं, आ, कम से कम आठ सेल्फ हेल्प ग्रुप हमारे पास हैं।
जी। बहुत अच्छी बात है और बहुत ही कामयाब महिला किसान है। यहाँ पर आप।
मेरा नाम कविता है, मैं समसपुर गांव से हूँ और मेरा भी एक सेल्स सेल्स ग्रुप बना रखा मैंने और मैं भी यहाँ के वी से, से ट्रेनिंग लेती हूँ और अचार वगैरह बनाती हूँ, जैम वगैरह भी और बाजरे के बिस्किट वगैरह भी सीखे हैं मैंने और अपना समूह भी बना रखा, औरतों के साथ मिलजुल के हम काम करते हैं और अपना सारा परिवार करते हैं।
हम्म। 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 जी।
और मैं बैंक से भी जुड़ी हुई हूँ, बैंक से भी मैंने लोन भी ले रखा मुद्रा में से और मैंने अपनी शॉप भी खोल रखी है पार्लर वगैरह की भी, उसी में काम सीख रखा मैंने।
हम्म। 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 क्या इसका भी प्रशिक्षण लिया आपने?
हाँ, मैंने लिया था। मैंने केवी से बहुत अच्छी ट्रेनिंग ली और रितु मैम का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ, उन्होंने बहुत अच्छा काम सिखाया हम लोगों को।
हम्म। जी, बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर आप अपने अनुभव के बारे में कुछ बताइए, किस तरह से पिछली पीढ़ी में काम होता था और अब महिलाएं कितनी आगे बढ़ चुकी हैं?
जी मैं समसपुर गांव से हूँ, नाम मेरा रोशनी है।
हम्म। जी।
जी पिछली तो समय जो काम होते थे वो तो भाई अब क्या बताएँ।
हम्म।
पर लेकिन अब तो बहुत सुविधा हो चुकी है।
हम्म।
अपना अच्छी तरह काम करते हैं और खेती का भी कर लेते हैं जो भी कुछ है और अपना एक दो भैंस भी रखी हुई है उनका दूध दाध बेचते हैं अच्छा उनसे फ़ायदा होता है।
हम्म। ठीक है। हम्म। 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 जी, बहुत अच्छी बात है। हाँ, बिल्कुल।
मैं अपने समूह को रजिस्ट्रेशन करवाना चाहती हूँ। आप लोगों से एक सवाल है मेरा, मैं कहाँ पे करवाऊँ अपने समूह को?
हम्म।
रजिस्ट्रेशन के लिए हमारा सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत हमें रजिस्ट्रेशन कराना होता है, जिसकी कुछ फ़ीस होती है जो हमें देनी पड़ती है।
हम्म।
और उसमें कम से कम आपका जैसे 20 से कम महिलाएँ होनी चाहिए, ये ध्यान रखना, और 20 से 21 ना हो। और कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं जिसमें हमें तीन, जैसे हमारे उसमें अध्यक्ष है, सचिव है, कोषाध्यक्ष है, इन तीनों के कुछ डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और ये ऑनलाइन होता है और चार्टर्ड अकाउंटेंट के थ्रू। आप कृषि विज्ञान केंद्र में संपर्क कर लीजिए तो वहाँ से आपका ये सारी जानकारी दे दी जाएगी।
मेरा नाम सरोज है, मैं चंदू गांव से पूजा शर्मा के साथ आई हुई हूँ।
जी।
ग्रुप से जुड़ी, पैसा दो सौ दो सौ रुपये के बारे में बताया, दो सौ भरना है।
हम्म।
फिर मैंने उसे मैंने दस हज़ार की ज़रूरत थी, फिर मैंने लोन लिया दस हज़ार रुपये, उससे मैंने अपनी ज़रूरत पूरी की, फिर उससे मतलब मतलब फ़ायदा हुआ बहुत ज़्यादा।
हम्म। जी। हम्म। जी, बिल्कुल, बहुत फ़ायदा हुआ है यहाँ पर। बताएं, आप अपने बारे में बताइए।
नमस्कार जी, मेरा नाम परमीला है, मैं समसपुर गांव से हूँ और मैं के वी के से जुड़ी हुई हूँ, मैडम रितु के साथ आई हुई हूँ।
हम्म। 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 जी, जी।
ये जी पहले हम दो सौ दो सौ रुपये के अपना खाते में डालते थे, लेकिन अब अभी लेडीज़ों में इतना उत्साह हुआ कि उन्होंने पाँच सौ का शुरू किया है।
जी।
हाँ, तो उससे जैसे कि घर में कोई भी प्रॉब्लम होती है, अब ती, तीन चार लेडीज़ों ने मेरे लिए मेरे पास पैसे जमा करके उन्होंने पिचहत्तर हज़ार रुपये पच्चीस पच्चीस करके अपने जो भी घर में है वो अपना प्रॉब्लम सॉल्व की है जी।
हम्म। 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 ठीक है। हम्म। आप बताएं यहाँ पर।
क्या बताऊँ मैं तो इसी की कविता के साथ ही लगे हुए हैं।
जी।
जो ये यहाँ बुलावे जैसे थोड़ा बहुत इसके साथ ही करें ऐसे।
ठीक है। आपने परिवार में क्या बदलाव आते हुए देखा है जब महिलाएं पहले केवल चूल्हा चौका तक ही सीमित थी, अब वो घर से बाहर भी निकल रही हैं और अपने परिवार को आर्थिक मदद भी पहुंचा रही हैं?
हाँ जी, पहले तो घर ही करे थे सारे काम और अब तो नुआ बाहर भी चले जाते हैं।
हम्म। जी।
हम्म।
हाँ तो बाहर जाके थोड़ा काम कुम कर ले तो अच्छा लगे
हम्म,
हम्म।
बस।
बिल्कुल, अच्छा भी लगता है और ज़ाहिर तौर पे इससे महिलाओं का जो आत्मविश्वास है वो भी बढ़ता है।
बढ़ता है।
यहाँ पर आप क्या कहना चाहेंगे?
मेरा नाम बाला है, मैं समसपुर गांव से आई हूँ।
हम्म। हम्म।
जी हमारी ये बहू है, पढ़ी लिखी आई, ये गांव उजवा में गई,
जी।
मेन वही है, पढ़ी लिखी।
इसने कुछ सीखा, फिर हमको लेके गई, हमने भी कुछ सीखा इनसे, अचार जैम वगैरह सीखे, अपने बच्चों के लिए बनाते हैं, अच्छा लगता है।
हाँ। हाँ। हम्म। बिल्कुल, तो एक ताली इनके लिए भी कि इन्होंने मदद भी की अपनी बहू को और आगे भी बढ़ाया, बहुत अच्छी बात है। हम्म, रहा है।
इससे जी अपने घर में किसी चीज़ की ज़रूरत हो, कोई प्रॉब्लम आ जाए तो आपस में उससे लोन उठा लेते हैं और अपना घर का काम करके और उससे फ़ायदा उठा के उसको वापस जमा कर देते हैं।
जी। हम्म। जी, और जिस तरह की चर्चा में जागरूकता कार्यक्रमों की बात की गई है जिससे कि महिलाओं को और ज़्यादा जानकारी मिले, क्या इस तरह के कार्यक्रम आपके इलाके में होते हैं, इसकी जानकारी मिलती है कि?
हाँ जी, मिलते हैं।
जी बिल्कुल। आइए यहाँ पर और भी कुछ महिलाओं से बात करते हैं। आप अपने बारे में बताइए।
मेरा नाम सुमन है जी, मैं समसपुर खालसा से आई हुई हूँ।
हम्म।
रितु मैडम के साथ मैं जुड़ी हुई हूँ। रितु मैडम से हमने बहुत कुछ सीखा है। हम उसका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि मतलब आजकल औरतें अपने हस्बैंड पे कोई वो नहीं कर सकती है, भाई हम उनके बलबूते पे रह सकते हैं।
हम्म। निर्भर नहीं है जी। हम्म।
तो हम रितु मैडम ने हमारे से ऐसे ऐसी सलाह दी है कि हम अपने बलबूते पे अपने एक एक रुपया जोड़कर पाँच सौ रुपया हम हर महीने जमा कर सकते हैं।
तलाक ना हो जाए।
जी जी, कोई सवाल पूछना चाहेंगे आप?
हाँ जी, पशु के बारे में पूछना चाहूँगी। पशु रखती भी हूँ, उसके बारे में, बीमारी के बारे में, उसके के थन पाक जाते हैं, कभी उसी बीमारी होती है, दूध नहीं देती पूरा, इसके बारे में पूछना चाहूँगा आपसे।
हम्म। जी, तो क्या करें अगर पशु पाला है और अगर बीमारियां भी लग जा रही हैं?
और उन
रितु जी क्या सुझाव देंगे?
ऐसे में मैं बताना चाहूँगी, आपका नज़दीकी कृषि विज्ञान केंद्र में संपर्क कर लें कि वहाँ पे पशुपालन विशेषज्ञ होते हैं, तो वो आपको बता देंगे कि क्या उसका इलाज है।
हम्म।
अगर नहीं तो राज्य के भी पशुपालन विभाग के भी सेंटर होते हैं, वहाँ से भी आप संपर्क कर सकते हैं और वहाँ पूछ सकते हैं। और दूसरा, आपने को सर ने एक आपको टोल फ्री नंबर ही बताया था पंद्रह सौ इक्यावन, आप उस घर बैठे उस फ़ोन पे भी फ़ोन करके पता कर सकते हैं कि बीमारी है, तो आपको सीधा संपर्क जो पशु, पशु वैज्ञानिक होगा उससे करा दिया जाएगा।
हम्म।
महिलाओं के लिए पशुपालन बहुत ही बेहतरीन एक व्यवसाय है कृषि से जुड़ा हुआ।
जी जी।
और जैसा कि पहले भी चर्चा की गई है, आपने भी बताया, पिचानवे प्रतिशत महिलाओं की भागीदारी पशुपालन में है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और ये खेती के कार्य के उपरांत, यानी इनका राउंड the clock चौबीसों घंटे कार्यक्रम जो चलता है, उसमें पशु को पालना, घर का रख रखाव, ये सब महत्वपूर्ण है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो इसको ध्यान में रखते हुए सरकार ने स्पेसिफिक योजना, यानी पशुपालन के लिए आप प्रशिक्षण लेके कृषि विज्ञान केंद्र में जैसे पशुपालन विशेषज्ञ हैं, कितने पशु आपको किस नस्ल के आपके क्षेत्र के हिसाब से, गाय हैं, भैंस है, जो भी आपको पालने हैं, और उससे कितनी इनकम होने वाली है, उसके लिए प्रोजेक्ट बना के वित्तीय सहायता बैंक के माध्यम से आपको कितनी मिलेगी प्रोजेक्ट की कॉस्ट के हिसाब से, और उस पर अनुदान, ये सारी व्यवस्था सरकार की योजनाओं के माध्यम से है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
आप अपने निकटतम पशुपालन अधिकारी, पशुपालन विभाग राज्यों में अलग से हैं, और केंद्र सरकार की जितनी भी योजनाएं चलती हैं वो राज्यों के पशुपालन, बागवानी, कृषि, इन विभागों के माध्यम से चलती हैं।
हम्म।
केंद्र का भी पैसा योजनाओं में लगा होता है और राज्य सरकारों का भी शेयर होता है।
जी।
तो आपको कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
नज़दीक का जो पशुपालन अधिकारी है उससे संपर्क करें, पूरी जानकारी लें, प्रशिक्षण लेके प्रोजेक्ट बना करके, और जो वित्तीय सहायता है बैंक से लें, अनुदान का लाभ लें, और बीमा ज़रूर कराएं पशुओं का।
जी जी।
बीमा कराएं और पशुओं को कैसे रखरखाव करना है, कैसे उनको खाना खिलाना है, उनके टीकाकरण, ये सारा प्रशिक्षण मिलने के बाद में आप सफल।
हम्म। ठीक। हम्म। हम्म। बिल्कुल। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, कुछ और यहाँ पे सवाल ले लेते हैं। जी।
नमस्कार मैडम, मैं व्यवसाय के बारे में पूछना चाहती हूँ।
हम्म।
जैसे कि पापड़ बनावें, जैसे लिज्जत पापड़ उन्होंने नाम दिया लिज्जत, और हम बनाएं तो हम क्या नाम दें और कहाँ उसको बेच के आए, कहाँ बेचें, किस बाज़ार में क्या नाम दे के कैसे बेचें, या चिप्स बनाएं, तो हमें कुछ नाम भी मिलना चाहिए और हमें बाज़ार भी मिलना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। जी।
लेबल, पैकिंग, इन सब चीज़ों पे बड़ा निर्भर करता है।
हम्म। जी।
अट्रैक्टिव पैकिंग होगी, ब्रांडिंग अच्छी होगी तो बहुत अच्छे से बिकेगा। तो ये थोड़ा सा हमें सोचना पड़ेगा कि हमें एक इसमें कहेंगे बुद्धि लगाना पड़ेगा, एक कहेंगे कि एमबीए स्टूडेंट की तरह।
हम्म।
तो इसमें हमें ये देखना पड़ेगा कि हम बाज़ार कर रहे हैं, हम एक गांव का उत्पाद बाज़ार में लेके जा रहे हैं, तो हमें कुछ ऐसा नाम दें कि जो मिट्टी से जुड़ा हो।
हम्म। हम्म। जी।
तो थोड़ा इसमें सोचेंगे तो उसमें उसको फिर नाम दे देंगे। फिर पैकिंग, पैकिंग आपने ऐसी देखनी है कि जो आपके जेब से भी ज़्यादा ना जाए और आपको मतलब बेचने भी आसानी हो और ग्राहक भी उसको देख के आकर्षित हो।
हम्म। जी, जी।
ये आपको जानकारी इसमें जैसे हम कहेंगे कि एमएसएमई एक मंत्रालय है, वो पैकेजिंग और लेबलिंग पे ही प्रशिक्षण देता है और ख़ासकर महिला स्वयं सहायता समूहों को देता है।
हम्म।
तो मैं पूजा जी को भी कहना चाहूँगी, आप महिलाओं को इस मंत्रालय के थ्रू जोड़ के एक प्रशिक्षण दिलवा सकते हैं जो कि ब्रांडिंग और लेबलिंग पे आपको प्रशिक्षण देता है, और वो करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि आपको अच्छी जानकारी उससे मिलेगी और आपका जो उत्पाद हैं और अच्छे, मैं कहूँगी दो गुना क्या उसके फिर चार गुना दाम भी मिल जाएंगे।
मशरूम की खेती करना चाहती हूँ वो कैसे होएगी जी?
जी बिल्कुल, ये भी बहुत अच्छा एक तरीका है आमदनी बढ़ाने का जरिया है।
तरीका।
बताइए क्या करें?
हाँ, मशरूम की खेती में महिलाएं आजकल काफ़ी आ रही हैं, खासकर अगर हम झारखंड क्षेत्र की बात करें तो वहाँ से काफ़ी महिलाएं निकल के आ रही हैं जो कि मशरूम की खेती कर रही हैं।
जी। हम्म।
मशरूम आपका एक, एक फफूंद है और खाने वाला फफूंद है, और इसका प्रशिक्षण जो है आपका सबसे पहले कृषि विज्ञान केंद्र तो है ही आपके ज़िले में, आप नज़दीकी सेंटर आपका वही है, वहाँ से ले सकते हैं।
हम्म। हम्म।
फिर और भी सेंटर हैं आपके भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के सोलन में, वो फिर आप वहाँ से ही प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं, पर आपको ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
आप कृषि विज्ञान केंद्र में एक बार जाएं और वहाँ मशरूम के कैसे उगाना है उसको, उसका प्रशिक्षण लें, वहाँ से ले सकते हैं।
जी जी बिल्कुल, तो चर्चा में बहुत ही अच्छे सुझाव यहाँ पर आए हैं, जिन सुझावों पर अमल करके जो महिलाएं हैं वो अपने उद्यम को और बढ़ा सकती हैं और अपने आर्थिक रूप से स्वावलंबी बन सकती है। साथ ही अपना ही नहीं बल्कि अपने साथ के बाकी महिलाओं को और अपने परिवारों को भी वो सहायता पहुंचा सकती है। आज के वाद संवाद में बस इतना ही। कार्यक्रम में भाग लेने आए आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत आभार। अब मिलेंगे अगले हफ्ते फिर किसी नए विषय पर करने वाद संवाद। आप बने रहें Doordarshan Kisan पर। नमस्कार।